नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आज मेरा सेकंड वीडियो है Adobe Illustrator पे और आई होप कि मेरा पहला जो वीडियो था आप लोगों को पसंद आया हो। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आते हैं जिस टूल के बारे में हमें सीखना है, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, जिसका शॉर्टकट है ए। जी हाँ, याद रखिएगा इसका शॉर्टकट है ए। इस पे अगर हम लोग कुछ देर होल्ड करके रखते हैं, यानी कि प्रेस करके रखते हैं, तो हमारे पास आ जाता है ग्रुप सिलेक्शन टूल और एक है लासो टूल। इन सब के बारे में सीखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आता है डायरेक्ट सिलेक्शन टूल की ये, ये क्या भला है। तो हमें यहाँ पे पेन टूल, एंकर पॉइंट, ये सारे नहीं, फिलहाल मैं यहाँ पे आता हूँ। यहाँ पे टूल है एक लाइन टूल, इसे लेते हैं। देखिए जैसे मैं लाइन टूल लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये क्या आ गया, चलिए कोई नहीं, कुछ भी है, ओके करते हैं। तो ये देखिए हमें एक लाइन बना देती है। कितनी बड़ी आपको लाइन चाहिए, फिलहाल हमें नहीं चाहिए। मैं क्लिक करने के साथ अगर इस तरह से जाऊं तो ये देखिए लाइन इधर उधर हो सकती है, लेकिन जैसे मैं शिफ्ट प्रेस करूंगा तो ये लाइन बिल्कुल सीधी आएगी, हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी, जैसा भी आपको चाहिए। ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम करता हूं। अच्छा, यहां पे देखिए आपको एक छोटी सी रेक्टेंगल जैसी बनाई हुई दिखाई देती होगी। तो अगर मैं यहां पे ले लूं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, तो अब देखिए यहां पे एक मिल जाता है एंकर और दूसरा जो है यहां पे एक एंकर। ठीक है, तो ये जो एंकर है ये क्या है पहले समझ लेते हैं कि ये क्या है। यहाँ पे एक लाइन है, ठीक है, ये लाइन बनती क्या है, एक एंड से, एक स्टार्ट से, एक एंड से एक लाइन बनती है। जैसे कि हमने एक लाइन लिया, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक किया, तो यानी कि स्टार्टिंग यहाँ से है और एंड यहाँ पे है। तो यहाँ पे क्या करता है, ये हमें एंकर पॉइंट दे देता है। ठीक है, इस पॉइंट को अगर हम लोग पकड़ के इस साइड इधर उधर अगर कहीं करें तो ये हमारी पॉइंट चली जाएगी। ये देखिए, ठीक है, और भी हम लोग इसे सीखेंगे अभी। तो हमें क्या करना है, आ जाना है यहाँ पे एक रेक्टेंगल। ये देखिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक रेक्टेंगल, फिर से उसी पे आऊँगा, एक इलेक्ट्रल, एक सर्कल लेता हूँ यहाँ पे। चलिए हमने एक सर्कल भी ले लिया। यहाँ पे एक पॉलीगन के लिए है, तो पॉलीगन हम लोग दो तरीका से ले सकते हैं। एक क्लिक करते हैं तो हमें पूछता है कितने साइड्स चाहिए, साइड्स मीन्स 1 2 3, ठीक है, या फिर आप इस तरह से भी क्लिक ड्रैग करके ले सकते हैं। खैर ये अपनी अपनी मर्जी है, आप किस तरह से लेना चाह रहे हैं। मैं पॉलीगन को क्लिक करता हूं और 6 पॉइंट लिख के ओके करता हूं। थोड़ा सा मैं इसे यहाँ से इस तरह से छोटा कर देता हूं। चलिए हमारा ये हो गया है। नेक्स्ट जो है हमारा स्टार है, तो चलिए स्टार भी ले लेते हैं, सबको देखेंगे अभी एक एक करके।
अच्छा, इस पे भी पॉइंट के लिए पूछता है, ये देखिए, तो पॉइंट अगर नाइन ले लेते हैं तो ये देखिए हमारे पास नाइन पॉइंट के स्टार आ जाते हैं। खैर, अब मैं यहाँ पे जो मेरा डायरेक्ट सिलेक्शन टूल है इसे लूंगा और यहाँ पे क्लिक करूंगा। थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे जैसे क्लिक हूँ तो अब देखिए यहाँ पे एक हमें एंकर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसे इस तरह से सेलेक्ट करता हूँ, या फिर आप अगर सेलेक्ट करना चाह रहे हो तो एक बार क्लिक कर दीजिए। ये देखिए ना, ये फिल सा दिखेगा, यहाँ पे देखिए खाली से दिखाई दे रहा है, ये फिल सा दिखेगा, यानी कि ये हमारा एंकर पॉइंट सेलेक्ट हो गया है। तो अगर आप इसे इस तरह से या इस तरह से या इस तरह से, जिस तरह से भी आप इसे करना चाह रहे हो बिल्कुल आप कर सकते हैं। उसके बाद ये जो है, ये छोटी सी गोल सूची दिखाई दे रही है, इसे पकड़ने के साथ इसे देखिए कर्व कर सकते हैं। मेरा पिछला वीडियो अगर आपने देखा हो तो उस पर मैंने ये चीज बताया हुआ था, ठीक है। उसी तरह यहां पे आते हैं, तो यहां पे जैसे मैं क्लिक करता हूं तो ये देखिए सेम ही चीज हमें दिखाई देने लगी है। तो जैसे क्लिक करता हूं तो यहां पे देखिए हैंडल मिल रहा है हमें। तो इस हैंडल की सहायता से ये देखिए इस तरह से हम लोग इसे मॉडिफाई अपने हिसाब से जो भी करना चाह रहे हो आप कर सकते हैं, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। अगर आप सीख रहे हो तो बिल्कुल आप किसी तरह से बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एक दिया की माफिक बन गया है, ठीक है। इसे उतना अच्छा तो नहीं कहा जा सकता, बट अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो तो बिल्कुल इसे जितना आप छेड़िएगा उतना आप सीख पाइएगा। चलिए फिर मैं इस पे आता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे जैसे मैं क्लिक हूँ और इसे पकड़ के मैं यहाँ पे ले आता हूँ, ये देखिए। अच्छा, अगर मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और डिलीट अगर प्रेस कर दूं तो क्या होता है, ये देखिए क्या हो गया। अगर मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ, डिलीट कर दे रहा हूँ, तो ये देखिए बिल्कुल ये डिलीट हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे हमें बहुत सारी चीजें मिल जाती हैं, मतलब वही नोट्स हैं, ये देखिए बिल्कुल मॉडिफाई कर सकते हैं आप, जिस तरह से करना चाह रहे हो अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये फिट स्क्रीन लाने के लिए कंट्रोल प्लस जीरो कर दीजिएगा, ये फिट स्क्रीन पे आ जाएगी। अच्छा, हमारे पास यहाँ पे एक रेक्टेंगल है, देखिए मैं इसका कैसे यूज कर रहा हूं, मैं इसे यहां पे ला रहा हूं, ठीक है। इसकी हमें कॉपी करनी है तो ऑल्ट के साथ यहां पे क्लिक हूं और इसे इस तरह से लेके जा रहा हूं। ये देखिए काफी ज्यादा दूर चल गई है। मैं शिफ्ट को साथ में प्रेस कर ले रहा हूं और यहां पे जैसे ये चिपके चिपकने वाली होगी ना, अगर चिपक सी जाएगी तो इंटरसेक्ट लिखा हुआ आ जाएगा, यानी कि ये दोनों चिपक गई है, दोस्त बन गए हैं अपने आप। फिर से मैं इसे भी लेके जा रहा हूं ऊपर की ओर, फिर इन दोनों को दोस्त बनाना है। अच्छा चलिए ये भी देखिए, इन दोनों को सिलेक्ट करना है, बाकी इन सबको नहीं। ये चीज़ आपको ध्यान में देना है कि सिर्फ हमें इन दोनों को सिलेक्ट करना है। उसके बाद क्लिक करने के साथ इसे कुछ इस तरह से कर देना है, ये देखिए, ठीक है। हमें फिर इन दोनों को सिलेक्ट करना है और पकड़ने के साथ यहां पे ले आना है। तो इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे तो यहां पे हमारे कितनी नोड सेलेक्ट हुई है, यहां पे दो होंगे और एक यहां है, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसे अंदर की ओर इस तरह से कर देता हूं। अच्छा, सारे को सिलेक्ट करेंगे और इसे पकड़ने के साथ जैसे ही मैं इसे छोटा कर दूं, ये देखिए, तो हमें कुछ इस तरह से दिखाई देने लगा है। अच्छा, आप इसे कई तरह से बना सकते हैं, ये टोटली आपकी मर्जी है। मैं बेसिकली बस आपको एक आइडिया के लिए बता रहा हूं कि आप इस तरह से भी कर सकते हैं। खैर ये अलग है, ये देख लीजिए, और ये भी अलग है, ये भी देख लीजिए। तो बिल्कुल आप इसे अपने मुताबिक अपने हिसाब से जिस तरह से बनाना चाह रहे हो बना सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसे क्लिक करने के साथ अगर ऐसे करूं तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा। इसे डिलीट कर देता हूं। ये देखिए अब दोनों डिलीट हो गया। ऐसा क्यों हुआ? हमें ये डिलीट चाहिए, तो चलिए इसे सिलेक्ट करने के साथ डिलीट करना है हमें। इसे यहां से मैं इस तरह से कुछ राउंड करता हूं, ये देखिए। अब देखिए यहां पे हमारे पास एक टूल आता है लाइन टूल। तो इस लाइन टूल से मैंने कुछ इस तरह से ड्रॉ किया, ठीक है। तो यहां पे देखिए एक नोड हमें मिल जाती है, यहां पे एक नोड है, यहां पे एक नोड है। मैं चाह रहा हूं कि यहां पे एक नोड आ जाए और उसे मैं क्लिक करके नीचे की ओर लेके आऊं, या फिर इस पे भी मैं चाह रहा हूं कि यहां पे एक नोड आ जाए। तो उसके लिए हमें आना है यहां पे। ये देखिए एंकर पॉइंट टूल, शॉर्टकट आप देख सकते हैं शिफ्ट प्लस सी। इसे लेने के साथ जैसे ही आप यहां पे क्लिक करते हैं और ड्रैग करते हैं तो ये देखिए यहां पे हमारे पास हैंडल भी आ जाते हैं। आप इन हैंडल का भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए कुछ इस तरह से। फिर यहाँ पे आते हैं, अगर आपको ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करने के साथ इस तरह से या इस तरह से आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, और इसे भी आप इस तरह से कुछ।
बिल्कुल आप कर सकते हैं। देखिए कई तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, फिर से मैं यहीं पे आऊँगा। देखिए अगर आप न्यू हैं तो इन चीज़ों को, इन चीज़ों पे एक्सपेरिमेंट कीजिए, जितना एक्सपेरिमेंट कीजिएगा उतना आप सीखिएगा। मान के चलिए आप, मैंने जो है इस तरह से कुछ ड्रॉ किया, अब ये क्या है, अंडा कहा जा सकता है क्या? <laughs> चलिए कोई बात नहीं। इसे पकड़ने के साथ देखिए मैंने इस तरह से सेलेक्ट किया डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से, जी हाँ इसे याद रखिएगा। और इसे पकड़ने के साथ थोड़ा सा मैं अगर नीचे कर दूं, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा, तो ये अगर आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा अंडा शेप जैसा लगेगा, बाकी ज़्यादा तो नहीं कहा जा सकता है, लेकिन थोड़ा बहुत इसे कह सकते हैं। इसी को ही अगर मैं हम लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे अगर क्लिक कर दूँ और इसे थोड़ा सा अंदर की ओर कर दूँ और इसे ऊपर को पकड़ के अगर इस साइड कर दूँ तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आम के जैसा लगने लगेगा, मैंगो के जैसा। ज़्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता है बट थोड़ा बहुत। अब इसमें जब बारीकी से आप लोग काम कीजिएगा तो आपको समझ में आने लगेगा कि नहीं हाँ ये मैंगो जैसा लग रहा है। इस हैंडल को थोड़ा सा अगर आप ऐसे कर दें। अच्छा अब बी प्रेस कीजिए, बी से होता है ब्रश, और यहाँ पे कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं। आम जैसा ही लग रहा है क्या? <laughs> चलिए जो भी है, लेकिन बंद तो किया है। अच्छा और एक चीज़ जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आपने मैंगो बनाया या कुछ भी बनाया, जो भी आपने बनाया, ऑल्ट के साथ ये देखिए ये क्या हो रहा है। तो अगर आप ऑल्ट के साथ इसे ड्रैग कर रहे हैं तो ये देखिए क्या हो जा रहा है। ये देखिए शिफ्ट को प्रेस कर दीजिए, बिल्कुल ये सही आएगा। उसके बाद अगर आप ये जो आर्ट बोर्ड है, ये जो पेज है, इससे बाहर भी अगर रखना चाह रहे हो तो बिल्कुल रख सकते हैं मैंगो के। ये देख लीजिए, इस पर कोई भी कलर अभी नहीं दिखाई दे रहा हमें, तो मैं सेलेक्ट करता हूं और यहां पे ये जो नीचे जो कलर है इसे ले लेता हूं ब्लैक। तो ये देखिए हमारा ब्लैक कलर इस पर कुछ फिल हो गया है। कोई और कलर अगर आप लेना चाह रहे हो तो इस पर डबल क्लिक कीजिए, जो भी कलर आपको पसंद हो आप ले लीजिए। ये देखिए, अच्छा मैंगो तो रेड नहीं होता है, हम्म, तो, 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 तो ग्रीन, ये देखिए। तो इस तरह से आप जो है इस पे वर्क कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो पे मैं सारी चीज़ें यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। ये जो एंकर पॉइंट है तो मैंने बता ही दिया। पेन टूल के बाद और भी बहुत सारी चीज़ें इस पे आप बना सकते हैं, आप लोग अपना आइडिया लगा सकते हैं।
ये देखिए, मान के चलिए आपने ये बनाया, यहाँ से इसे थोड़ा सा रोटेट कर दिया, ठीक है। रोटेट करने के साथ आपको क्या करना है, चलिए हमने रोटेट कर दिया, इसे हमें यहाँ तक ले आना है, ठीक है। मैं एक कॉपी कर लेता हूँ। चलिए इस मैंगो, मैंगो का काम खत्म हो गया। अब मैं यहाँ से लाइन टूल ले लेता हूँ। ये देखिए हमारा लाइन टूल। हमें क्या करना है, हमें यहाँ, सॉरी, हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे क्लिक करना है और सीधे यहाँ पे मिला देना है। इसलिए आइडिया के लिए कि कौन सा टूल किस तरह का काम करता है। ये देखिए, तो देख लिया हमने ये चीज़ बना लिया। अच्छा, यही चीज़ अगर आप फिर से बनाएं तो देखिएगा कि क्या होता है। मैं फिर से शिफ्ट को होल्ड किए हूँ, इसे यहाँ से रोटेट करता हूँ और इसे अब की बार मैं नीचे तरफ कर रहा हूँ। मैंने उस पर ऊपर साइड किया हुआ था, इसमें नीचे साइड कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ से लाइन टूल ले लूँगा। मैंने लाइन टूल लिया, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और सीधे पकड़ के यहाँ, फिर से मैं यहाँ पे आता हूँ, इसे पकड़ के यहाँ, और यहाँ क्लिक करके मैं इसे यहाँ पे ले आता हूँ। तो ये देखिए दोनों चीज़ें आपको अलग-अलग दिखाई देने लगी होगी। इस पे क्लिक हूं अगर मैं, ये जो है इस पे, और इस पे अगर मैं डबल क्लिक करूं कलर पे, कोई कलर ले लेता हूं कोई भी, तो ये देखिए इस पे ये कलर फिल हो गया है। सारी आउटलाइन अगर आपको रिमूव करनी हो तो यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे इस पे क्लिक कर देते हैं। तो ये देखिए सिर्फ हमें यही दिखाई दे रहा है, क्योंकि बाकी सब तो कलर हमने किया ही नहीं है, है कि नहीं। तो ये चीज़ें हैं, आप लोग ट्राई कीजिए। और एक ही चीज़ कहूँगा कि अगर मेरे वीडियो से अगर आप लोगों को कुछ हेल्प हो रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और कुछ भी अगर आपके मन में क्वेश्चन हो तो आप क्वेश्चन करके ज़रूर पूछें, या वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you, have fun, bye bye.